जौनपुर से पत्र। पाठ से पूर्व। पर्वतीय क्षेत्र की यात्रा का तो आनंद ही कुछ और है। चारों ओर फैले पहाड़ों की शोभा बड़ी आकर्षक होती है। नैनीताल भी एक ऐसा ही सुंदर पर्वतीय क्षेत्र है। आइए पाठ के माध्यम से नैनीताल के विषय में जानकारी प्राप्त करें। जौनपुर, दिनांक 4 अप्रैल। प्रिय मित्र सौरभ, सस्नेह अभिवादन। वार्षिक परीक्षा के बाद हमारे विद्यालय से विद्यार्थियों का एक दल नैनीताल की यात्रा के लिए गया। मैं भी उस दल में शामिल था। इस पत्र के माध्यम से मैं नैनीताल के बारे में बताना चाहता हूँ। भारत के उत्तराखंड के कुमाऊं में नैनीताल नाम की एक सुंदर नगरी बसी है। यह पर्यटकों के लिए स्वर्ग के समान है। यह समुद्र तट से 1500 मीटर ऊपर है। छोटी बड़ी कुल मिलाकर यहाँ पंद्रह झीलें हैं। नैनी झील के किनारे बसी होने के कारण इस नगरी का नाम नैनीताल पड़ गया। इस झील का आकार नयन जैसा है। कहते हैं कि इसका संबंध माता पार्वती के नयनों से है। इसके किनारे नैना देवी का बहुत प्राचीन मंदिर भी है। नैनीताल पहुँचते ही हमने अपना सामान एक होटल में रखा और चल पड़े नैनी झील में नौका विहार के लिए। एक दिन हमने पर्वतारोहण का कार्यक्रम बनाया। हम लोग चीना पीक शिखर पर गए। रास्ता दुर्गम था, किंतु हँसते गाते किसी तरह हम सब शिखर पर पहुँच ही गए। यह चोटी समुद्र तट से 2400 मीटर ऊपर है। यहाँ से झील का नयनाकार साफ़ दिखाई पड़ता है। यहाँ के निवासी सरल, ईमानदार और सीधे हैं। छल कपट तो उनमें नामो निशान नहीं है। यहाँ आसपास थोड़ी थोड़ी दूरी पर भीमताल, नक्कीताल जैसे रमणीक पर्यटन स्थल हैं। मोम से बनी विभिन्न आकारों की रंग बिरंगी मोमबत्तियाँ यहाँ की विशेष वस्तुओं में से एक हैं। इस नगरी की शोभा का खूब आनंद उठाकर और इसकी छवि को हृदय में अंकित करके एक सप्ताह बाद हम अपने घर लौट आए। अगर तुम भी साथ होते तो और आनंद आता। शेष अगले पत्र में। चाचा जी एवं चाची जी को सादर प्रणाम तथा आकांक्षा को शुभ स्नेह बोलना। तुम्हारा मित्र अक्षत।